दोस्तो लहसून का इस्तमाल हर घर में किया जाता है लेकिन कि आप लोगों को पता है कि अगर हम लहसून का इस्तमाल सुबह खाली पेट करके उपर से एक गिलास गरम पानी पी लेते हैं तो उससे आपको क्या-क्या फायदे होते हैं अगर नहीं पता तो इस वीडियो को जरूर देखें दोस्तों लहसुन का इतिहास 5000 साल पुराना है और पिछले 5000 सालों से इसका सेवन हमेशा आप लोगों के घर में होता आ रहा है। लहसुन के वैद और हकीम लहसुन का इस्तमाल किया करते थे। लहसुन के अंदर एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी बायोटिक गुण मुझूद होते हैं जो हमारे शरीर की इम्मुनिटी यानि रोग परतिरोदक्षमता को बढ़ा कर हमारे शरीर के रोगों को खतम करने का काम क करते हैं इसके इसी गुनों के कारण इसका इस्तमाल सबसे जादा होता है लहसुन सिर्दर्द से लेकर कैंसर तक को खतम करने की ताकत रखता है इसके इनहीं गुनों के कारण इसका इस्तमाल 5000 सालों से आपके घरों में होता आ रहा है आपके दादा पर दादा सब भी खाने का सही तरीका वैसे तो आप कभी भी वा किसा भी तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप सुबह कच्चिकल sarcetic चार लेंस Speaks कर खा लेते हैं और और यूपर से एक से दो गिलास गरमपनी पी लेते हैं तो ऐसा करने से लहसुन के जो गुण होते हैं वो हजार गुणा बढ़ जाते हैं और ये एक ऐसी आयरवेदिक दवाई की तरह आपके शरीर में काम करता है जो सिर्दर्द से लेकर कैंसर तक को खतम करने की ताकत रखता है आज हम आपको इसी के बारे में बताने जा रहे हैं कि अगर आप सुबह खाली पेट उठते ही सबसे पहले बासी मू बिना फ्रैस हुए बिना टूथ बरश किये अगर आप कच्चा लहसुन खाकर उपर से गरम पानी पे लेते हैं तो उसके आपको क्या क्या फाइदे होंगे तो चलिए जानते हैं मोटापा कम करे क्या आप भी अपने शरीर की जिद्धी चर्वी से परेशान हैं और तरह तरह की एकसरसाइज और डाइटिंग करने के बाद भी आपको कोई फाइदा नहीं हुआ तो घबराने की कोई बात नहीं और अगर आप इसके साथ थोड़ी एकसरसाइज और डाइट को भी फोलो करेंगे तो आपका वजन तेजी से कम होने लगेगा तो अगर आप अपने बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं और लाख कोशिशों के बाद भी आपका वजन कम नहीं हो रहा तो लहसुन का इस्तमाल गरम पनी के साथ सुबह खाली पेट करके जरूर देखें कोलेस्टरोल को खतम करें कोलेस्टरोल हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होता जिस इनसान को कोलेस्टरोल होता है उसको हार्ट अटेक आने का खत्रा बहुत ज़्यादा हो जाता है और इसके साथ साथ उसके शरीर में खून का संचार भी अच्छे से नहीं हो पाता अगर ऐसे लोग सुबह खाली पेट कच्चे लहसुन की चार कलियां चबा चबा कर सेवन कर लेते हैं और उपर से एक गिलास गरम पानी पी लेते हैं तो उनका कोलेस्टरोल एक सपताह में ही जड़ से खतम हो जाता है और वो हमेशा हार्ट अटेक से बचे रहते हैं और उनका जो ब्लड सर्कुलेशन होता है यानि जो खून का संचार होता है वो भी पूरे शरीर में अच्छे से होने लगता है जिसे शरीर के हर अंग अच्छे से काम करते हैं शरीर की रोग परतिरोदक्षमता को बढ़ाई शरीर की रोग परतिरोदक्षमता वो शक्ती होती है जो हमारे शरीर में रोगों से लड़ने का काम करती है और अगर हम बिमार हैं तो हमें ठीक करने का काम करती है लेकिन आज कल के हमारे गलत खान पान के कारण और हमारे बदलते लाइफ स्टाइल की वजह से हमारे शरीर की रोग पर तिरोदक्षमता कमजोर होती जा रही है जिसके कारण हम आज छोटी छोटी बातों पर बिमार पड़ते हैं और हमारा शरीर इतना कमजोर हो गया है कि हलकी सी बारिस में भीगने से ही हमें खासी जुकाम होने लगता है ऐसे में अगर कोई इनसान सुबह खाली पेट लहसुन की चार कलियां चबाच बाकर सेवन कर लेता है और उपर से गरम पानी का सेवन कर लेता है तो ऐसा करने से उसकी रोग परतियों दक्षमता कई गुना बढ़ जाती है और वो रोगों से बचा रहता है लहसुन डायबेटीज की रोगियों के लिए बहुत अच्छा होता है इसके सेवन से हमारे पैंकरियाज में इंसुलीन तेजी से बढ़ने लगता है और इंसुलीन शरीर में सूगर के लैवल को कंट्रोल करके रखता है अगर नायबेटीज की दर्द में रचार कर लेता है और कई बार अच्छे से चल फिर भी नहीं पाते और आज कल तो ऐसा समय आ गया है कि 35 की उमर अगर आपकी पार हो गई तो मानू जोडों के दर्द आपका इंतजार कर रही हैं आज भारत में 40 परतिशत ऐसे लोग हैं जिनकी उमर 40 साल से कम है लेकिन फिर भी उनको कमर दर्द घुटनों में दर्द की समस्या होने लगी है अगर ऐसे लोग अपने जोडों के सभी तरह के रोगों और दर्द को खतम करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट लहसुन खाकर गरम पानी का सेवन उनको जरूर करना चाहिए ऐसा करने से 2-3 दिनों में ही उनके जोडों के दर्द हैं जो वो समाप्त हो जाते हैं डाइजेशन को ठीक रखे डाइजेशन यानि हमारे द्वारा खाए गए खाने को पचाने की प्रिक्रिया जिस इनसान का डाइजेशन ठीक तरह से काम नहीं करता वो इनसान कभी एक स्वस्त जिंदगी व्यतीत कर ही नहीं सकता और हमेशा उसको डाइजेशन की प्रोबलम की वजह से शारिरिक परिसानियों का सामना करना पड़ता है जैसे कबज, एसिडिटी और पेट में गैस बनने से लेकर, एपचन और शारिरिक कमजोरियां अगर आपको भी डाइजेशन की समस्या है, तो खाली पेट लहसुन अगर आप खालेते हैं, तो यह आपकी जो समस्या है वो समाप्त हो जाती है इसके साथ आप गरम पानी का सेवन भी जरूर करें लीवर के लिए बहुत फायदे बंद है लहसुन क्या आपको भी लीवर की कोई समस्या है, या आपका लीवर फैटी है, अगर हाँ, तो लहसुन आपकी इसमें बेहद मदद कर सकता है एक रिसर्च में पाया गया है, कि जो लोग फैटी लीवर की समस्या से परेशान है, या अन्य किसी लीवर की समस्या से परेशान है तो अगर वो लोग सुबह खाली पेटर लहसून का सेवन करके उपर से गरम पानी पी लेते हैं तो उनकी लीवर की जितनी भी समस्याई होती हैं वो समाप्त हो जाती हैं और वो हमेशा एक स्वस्त्व निरोगी जीवन वे तीत कर पाते हैं फेफडों के लिए फायदेमन आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग अधिक धुमर पान का सेवन करती हैं उनके फेफडों में टार जमा होने लगती है जिसकी वजह से इनको सांस लेने में तकलिफ से लेकर शरीर में कैंसर तक की गंभीर बिमारिया लगने का खत्रा बढ़ जाता है अगर ऐसे लोग सुबह खाली पेट लहसुन की तीन से चार कच्ची कलिया खा कर उपर से गरम पानी का सेवन कर लेते हैं तो इससे उनके शरीर में जमा जो टार होता है उसकी सफाई हो जाती है वो बहर निकल जाता है और 10 दिनों में उसके फेफड़े बिल्कुल नोर्मल हो जाते हैं तो अगर आपको भी फेफडों में कोई समस्या है या आपने अधिक धुमरपान कर लिया है और आपके फेफडों के अंदर टार की मातरह वो ज़्यादा बढ़ गई है तो आप सुबह खाली पेट लहसुन का सेवन करके उपर से एक लीटर गरम पानी रोजाना पिएं ऐसा कर हाई बलड प्रेशर कंट्रोल में रहता है पेट के रोगों को खतम करें लहसुन का इस्तमाल खाना बनाने के लिए सिर्फ इसलिए नहीं किया जाता कि यह खाने को स्वादिश्ट बना देता है इसका इसलिए भी किया जाता है क्योंकि यह हमारे शरीर में पेट के सभी लेकिन फिर भीजिवती नहीं होंगते चेंज जरूल में इसकी उमर के इसा भड़ाई नहीं हो और उपर से एक गिलास पानी जरूरփ पियें। सबस्क्राइब करनेके बाद बेल के बटन को ज़रूर दबाएं। ता कि सबसे पहले आप तक हमारी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आता रहे। वीडियो देखने के लिए भूत भूत धन्यवाद आपका दिन शुब रहे